हेलो गाइस, आज हम दो तरीके से बनाने वाले हैं इतनी चटपटी खट्टी मीठी amla candy या आंवला जेली, जिसको आप आराम से साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। खाने में इतनी चटपटी खट्टी मीठी मज़ेदार है कि आप साल भर के लिए बनाएंगे फिर भी महीने भर में ही चट कर जाएंगे। बनाने का तरीका बहुत सिंपल है, बहुत आसान तरीके से हम इसको बनाकर आराम से स्टोर कर लेंगे और आप इसको आराम से एक साल तक स्टोर कर सकते हैं। और इस तरीके से बनाने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा बिना स्किप करे, तभी आप इसको बिल्कुल परफेक्ट तरीके से बना पाएंगे। और वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। इसको बनाने के लिए अभी फ्रेश वाले आंवले ले लेना है, अच्छे से धो लेना है। और अगर आप इसको बहुत ज़्यादा टाइम तक स्टोर कर रहे हैं ना, तो आप कटे और जो दाग वाले सड़े हुए आंवले हैं वो नहीं लेना है। थोड़े दिन के लिए बना रहे हैं तो वो वाले आंवले भी आप यूज़ कर सकते हैं। जो ख़राब आंवले हम लेते हैं ना, उससे क्या होता है, बहुत जल्दी से ही चीज़ें ख़राब हो जाती हैं। धो लिया था, उसके बाद प्रेशर कुकर में डाल देना है। इतना पानी डालना है कि आंवले डूब जाए और यहाँ पर सीटी लगा देना है, लगभग दो सीटी। बहुत ज़्यादा ओवर कुक नहीं, बस दो सीटी हमें लगाना है। दो सीटी में ही जब इस तरह से आप दबाएंगे ना तो बीज इसका अलग हो जाएगा और कलियाँ अलग हो जाएंगी, तो एकदम परफेक्ट है। अगर आपको आंवलों को उबालना नहीं है तो आप इसको स्टीम करके भी पका सकते हैं या खुले बर्तन में भी आप उबाल सकते हैं, जैसा आपको ठीक लगे। अभी हल्का सा जब ये ठंडे हो जाएंगे ना तो सारे बीज निकाल करके कलियां हमें अलग कर लेना। तो इस तरीके से हमारी कलियां निकल कर तैयार हो गई हैं। अब चलते हैं आगे की प्रोसेस की तरफ। तो ग्राइंडिंग जार में इनको डाल देना है और डाल करके बिना पानी के ही एकदम फाइन और स्मूथ पेस्ट बनाना है। ये देखिए, चंक्स वगैरह बिल्कुल नहीं रहना चाहिए, बहुत अच्छे से पिस जाना चाहिए। अब चलते हैं गैस की तरफ। तो यहाँ पर एक कढ़ाई गरम करना है और उसमें डाल देना है हमें सारा का सारा ये मिक्सचर। और तो आधा किलो आंवले का मैंने यूज़ किया है, तो आधा किलो आंवले के लिए आधा किलो ही मैंने चीनी का यूज़ किया है। आप चाहें तो यहाँ पर गुड़ से भी बना सकते हैं, बट चीनी से क्या होता है, देखने में बहुत बढ़िया लगता है, टेस्ट भी अच्छा आता है। बस अब हमें क्या करना है, इसको मिक्स करना है। और यहाँ पर एक चीज़ का ध्यान रखना है, इसको पकाते टाइम कैसे पकाना है, क्या डालना है, उसके लिए वीडियो को स्किप बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि हम इसको इतना खट्टा मीठा और मज़ेदार बनाने वाले हैं ना, बच्चे से लेकर बड़े तक सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है ये। तो चीनी डालेंगे ना आप, इसे एक से दो मिनट लगेगा और एक से दो मिनट में ही सारी की सारी चीनी तो यहाँ पे मेल्ट हो जाएगी। अब फ्लेम को हाई बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप चाह रहे हैं कि यार बहुत मिनटों में ये बनकर तैयार हो जाए, हाई फ्लेम पे कर देंगे तो आपको लगातार इसको चलाते रहना होगा। अगर आप छोड़कर चले गए तो ये जल जाएगा, जल जाएगा तो टेस्ट बिगड़ जाएगा। चार से पाँच मिनट में ही देखिए चीनी जब अच्छे से मेल्ट होती है तो हमारे जो मिक्सचर है ना उसमें शाइन आ गई है कुछ इस तरीके की। बस यहाँ पर हमें इसको पकाना है। इसको बनाने में आपको थोड़े से पेशेंस की ज़रूरत है, क्योंकि हम इसको अच्छे से पकाएंगे। अगर हम इसको साल भर तक स्टोर करके रखना चाह रहे हैं तो इसका पकना बढ़िया तरीके से ज़रूरी है। तो बहुत अच्छे से हम इसको पकाएंगे।
बीच बीच में हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे डाल दिया नॉर्मल सॉल्ट, सफ़ेद नमक जो हम डेली में यूज़ करते हैं, इससे बढ़िया सा नमकीन टेस्ट आएगा और हमारी जेली बहुत बढ़िया लगती है। आप इसके गटागट जैसे भी बना के रख रहे हैं ना, बच्चों को दे दीजिएगा, इससे ना आँखों की प्रॉब्लम, बाल झड़ रहे हैं ना तो उसमें बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। खून की कमी, विटामिन सी भरपूर मात्रा में आपको मिल जाता है इससे, तो आपके पेट की प्रॉब्लम्स भी दूर होती हैं। अच्छे से मिक्स करना है। उसके बाद हमें यहाँ पे डाल देना है काला नमक। दोनों नमक डालेंगे। सेंधा नमक भी हमारे पेट की प्रॉब्लम्स के लिए, डाइजेशन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो दोनों तरीके के नमक डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है। धीरे धीरे आप देखेंगे इसका टेक्सचर चेंज होता जाता है और यहाँ पर इसका कलर में भी फ़र्क आता जाएगा, शाइन आती जाएगी जैसे जैसे शुगर मेल्ट होती है। अभी हमें इसमें डाल देना है काली मिर्च। काली मिर्च के फ़ायदों के बारे में तो आपको पता ही होगा। साथ ही साथ चटपटा जो तीखा वाला टेस्ट आएगा ना हमारी amla candy में, वो ये काली मिर्च ही लेकर आएगी। तो काली मिर्च को, और अगर आपको काली मिर्च का ऐड नहीं करना तो भूरी वाली जो सफ़ेद मिर्च होती है ना उसका भी ऐड कर सकते हैं, बट लाल मिर्च यहाँ पर हमें ऐड नहीं करनी है। लाल मिर्च से तीखापन ज़्यादा आ जाएगा, साथ ही कलर भी वो बढ़िया वाला नहीं आएगा। तो दोनों दोनों चीज़ें बढ़िया से मिक्स कर दी और बस इसको चलाते जाना है। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच जितना भुने ज़ीरे का पाउडर। भुने ज़ीरे के पाउडर से बढ़िया अच्छा चटपटा वाला यहाँ पर टेस्ट आ जाएगा। और जो हमारे पेट की प्रॉब्लम्स होती है ना, गैस, एसिडिटी वगैरह, उसमें तो ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है। अभी हमें बस इसको मिक्स करते जाना है और थोड़ी देर में ही आप देखेंगे कि यहाँ पर इसका टेक्सचर चेंज होने लग गया है ना। देखिए इस तरीके से थोड़ा कढ़ाई जैसे छोड़ने लग गया, बट ये अभी बिल्कुल भी नहीं पका। मैंने बताया था ना जैसे स्टार्टिंग में थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, आराम से ये पकता है, क्योंकि भाई हम इसको साल भर के लिए स्टोर कर रहे हैं तो इतने जल्दी कैसे पक जाएगा। जब मिक्सचर इस तरीके से हल्का कढ़ाई छोड़ने लग जाए तो एक नींबू लेना है और उसका रस निकाल लेना है और उसको इस तरीके से डाल देना है। बीज इसमें बिल्कुल ऐड नहीं करना, नहीं तो ये खाने में कड़वा लगेगा, है ना। तो बीज निकाल कर एक नींबू का रस डाल देंगे, चटपटा टेस्ट आएगा आपकी कैंडी में और यहाँ पर शाइन भी आती है, बढ़िया सा जेली बढ़िया जमकर तैयार होगी। अब इसको अच्छे से मिक्स करते जाना है। अब देखिए जब इस स्टेज पर इसका कलर डार्क हो रहा है, अच्छे से ये थिक होने लग गया है, तो दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, जितना कॉर्नफ्लोर उतना पानी, दो चम्मच कॉर्नफ्लोर, दो चम्मच पानी, एक बढ़िया सा यहाँ पे घोल बना करके तैयार करना है। जबकि यहाँ पर अच्छा है मिक्सचर, आपको लग रहा होगा बढ़िया से थिक हो गया, बट अब ये सेट नहीं होगा, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर कॉर्नफ्लोर घोल करके इसमें डाल देंगे, जिससे कि जेली हमारी परफेक्ट बन करके तैयार होती है। और बस फिर से इसको चलाना है और इसको पकाते जाना है। लगभग एक घंटा जितना भी आपको इसको पकाने में लग सकता है, क्योंकि हम इसको हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं पकाने वाले हैं, आराम से इसको पकने देंगे तो उसमें टाइम तो लगता है। तो बस इसको अच्छे से हमें चलाना है। और अब देखिए कुछ इसकी कंसिस्टेंसी इस तरीके की हो गई है। अच्छा, मैं इसको बताऊंगी कि आप इसको पता कैसे कर सकते हैं कि भाई एकदम परफेक्ट पक चुका है कि इसकी जेली जम जाएगी। तो अभी ऐसा लग रहा है कढ़ाई छोड़ दी, पक गया, नहीं अभी ये बिल्कुल नहीं पका है। अब हम क्या करेंगे, एक प्लेट में इस तरीके से थोड़ा सा मिक्सचर निकाल कर देख लेंगे और यहाँ पर हम चेक करते हैं कि इसकी बॉल जैसी बन रही है कि नहीं। नहीं, अभी तो ये देखिए पतला है कुछ इस तरीके का, मतलब इसको थोड़ी सी रिक्वायरमेंट और है इसको।
पकने की। ये देखिए अभी यहाँ पर थोड़ा गीला है, हम इसको सेट करेंगे तो गीला ही रह जाएगा। तो बस यहाँ पर, और लास्ट में आप इसमें एक चम्मच घी भी डाल देंगे ना तो इसमें बहुत बढ़िया जेली में हमारी शाइन आती है। अब देखिए फिर से मैंने इसको पकाया, अब ज़रूर ये पूरी तरीके से कढ़ाई छोड़ने लग गया है। ये देखिए एक हलवे जैसा हो गया ना, एक जगह इकट्ठा हो रहा है। तो इस तरीके से हमें मिक्सचर को चाहिए कि जो जेली के लिए बिल्कुल एक जगह पर जब हम इकट्ठा करें ना, इकट्ठा हो जाए। बस अब यहाँ पर एक केक टिन ले लेना है, जिस भी चीज़ में आप सेट कर रहे हैं वहाँ पर एक बटर पेपर लगा लीजिएगा तो बहुत आराम से निकल जाता है। इसको डालेंगे और इसको स्पैचुला में मैंने पीछे थोड़ा सा घी लगाया। घी लगाने के बाद इस तरीके से सेट कर देना है, तो चिपकता नहीं है। अब इसको हमें छोड़ देना है दस से पंद्रह मिनट के लिए। तब तक कुछ मिक्सचर से मैं इस तरह से गोल गोल बॉल्स बना लेती हूँ। तो अगर आप गोल गोल बॉल्स बना रहे हैं तो बनाकर शुगर पाउडर ले लीजिएगा या तो आप बूरा ले लीजिएगा, उसमें इस तरह से कोट कर लीजिएगा, तो अंदर से चटपटी और ऊपर से मीठी मज़ेदार ये बनकर तैयार होती है। इस तरीके से बॉल्स बना करके हमें तैयार कर लेना है। फटाफट से ये बॉल्स बनकर तैयार हो जाती हैं। उतनी देर में ये देखिए हमारी जेली भी यहाँ पर सेट हो गई है। पंद्रह बीस मिनट रखते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, कितने आराम से बटर पेपर के कारण निकल गई है। और आप देख सकते हैं कितने बढ़िया से हमारी जेली यहाँ पर सेट हो गई है। अब मनपसंद आकार में आप इसको कट कर लीजिएगा। छोटे बड़े पीसेस आप आपके हिसाब से कट कर सकते हैं। और ये देखिए कितने बढ़िया से कट करके जेली हमारी शाइनी बनकर तैयार हो गई है। इसको भी हमें शुगर में जो बूरा है ना, या शुगर, मैंने यहाँ पर शुगर पाउडर का यूज़ किया, आप बूरा भी यूज़ कर सकते हैं। घर पे ही शुगर को पीस लिया था। बस इसी तरीके से मैंने सारी की सारी आंवले की जेली बनाकर तैयार कर ली। एयर टाइट डब्बे में अच्छे से लगा करके आप रख दीजिएगा। जितना स्टोर खाना है आप अलग ले लीजिए, बाकी भरकर यहाँ पे रख दीजिएगा। तो ये बिल्कुल भी साल भर तक ख़राब नहीं होगी। जब भी खाना है निकालिए, खाइए, एंजॉय कीजिएगा। और वीडियो आपको थोड़ी भी हेल्पफुल लगी हो तो इसको शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिएगा ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके।